तो गाइस Swarasbati puja के दिन सुबह सुबह उठ के नहा धो के मैं गई मंदिर। ये रहा हमारा शिव मंदिर, हमारे गांव का शिव मंदिर, और उसी के पास में लगा था सरस्वती माता का मंडप, जहाँ पर हमने दिए पुष्पांजलि। उसके बाद खाए बहुत सारे प्रसाद और खिचड़ी। फिर घर आके मैंने अपने मुंह में थोड़ा सा फेस पैक लगा लिया। हालांकि मेरे को कॉलेज या फिर कहीं दूर नहीं जाना, फिर भी थोड़ा सा स्किन केयर किया। उसके बाद लगाया मुंह पे बहुत सारा क्रीम और कुछ भी नहीं। उसके बाद मेरे को पहनना था ये मेखला सदर, जिसका ब्लाउज तो अब तक तैयार हुआ नहीं, इसलिए मैंने ये ब्लैक कलर के टॉप पहन लिए। ये ठीक ही लग रहा था। और फिर मैंने थोड़ा सा मस्कारा और लिप बाम लगाया, बस वो मेरे को ठीक नहीं लगा तो मैंने ब्लाउज चेंज कर दी। आई मीन टॉप की जगह मैंने ब्लाउज पहन लिए और बालों को थोड़ा आगे से स्ट्रेट कर लिया। बट फिर भी मेरे को ये ब्लाउज ठीक नहीं लगा तो मैंने दोबारा चेंज कर लिया। ये पुराना ब्लाउज है जो मेरे पे टाइट हो रहा था, और फिर मैंने ये भी चेंज कर लिया। और मम्मी का एक पुराना वाइट कलर का ब्लाउज था, वही पहन लिया जो मुझे अच्छे लगे। और फिर इयरिंग्स पे मेरे पास दो ऑप्शन थे, तो मैंने वो गोल्डन वाला पहन लिया और निकल गए अपने दोस्त के साथ हमारे पुराने स्कूल पे। इस वाले स्कूल के साथ हमारे बहुत सारे इमोशंस, फीलिंग्स जुड़े हुए हैं, क्योंकि हमने बचपन यहीं पर गुजारा है और अब ये स्कूल काफ़ी बदल गया है, बट स्कूल तो हमारा वही है। फीलिंग अभी भी घुसने के बाद वही वाली आती है, बट अब लोग बदल गए हैं, अब नए स्टूडेंट्स आ गए हैं। तो बहुत सारे अपने छोटे छोटे भाई बहनों से मिले या टीचर से बात की। उसके बाद हमारा ध्यान था खाने पे, तो हम फिर से खाने चले गए। सुबह से खिचड़ी खा रहे थे, बट फिर भी कितना भी खा ले मेरा पेट कहाँ ही भरता है बताओ। तो खा पी के हम थोड़ा सा बाजार की ओर जा ही रहे थे और फिर देखो मेले लगे हुए थे, बट हमें इन सबसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम बस अपने खाने पे फोकस करते हैं। और दो बच्चे की तरह हम, छोटे बच्चे भी ऐसे खा खा के शायद आजकल के ज़माने में नहीं घूमते, हम खा खा के घूम रहे थे। फिर आते टाइम हम और एक स्कूल पे घुस गए, वहीं पर मुझे मिले मेरे प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स और वहाँ पर भी हमने खिचड़ी वगैरह प्रसाद खा ही लिए। इतना सारा खाने के बाद मेरे को और वीडियो बनाने की हिम्मत मेरे में थी नहीं, फिर मैं सीधा घर चली आई। वीडियो इतना ही था, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।